सनी दियोल बॉलिवुड के जाने माने अभी नेता हैं फिल्मों में उनके गुस्से वाला रूप तो आप लोगों ने बहुत बार देखा होगा और उनके धाई किलो का हाथ उनके दुश्मनों को धूल चटाने के लिए काफी है लेकिन आज हम आपको बॉलिवुड के पांच ऐसे सूपरस्टार्स के बारे में बताएंगे जिने सनी दियोल अपना सबसे बड़ा दुश्मन मानते हैं सदी के महनायक अमिताब बच्चन को सनी दियोल अपना दुश्मन मानते हैं क्योंकि उनका मानना है कि उनी की बज़े से उनके पिता धर्मेंद्र का करियर बरबाद हुआ है अनिल कपूर अनिल कपूर और सनी की दुश्मनी फिल्म जोशीले से शुरू हुई थी इस फिल्म के credit में अनिल कपूर का नाम सनी दयोल से पहले आने की बज़े से सनी नरास थे लेकिन बाद में उन्होंने अनिल कपूर के साथ फिल्म राम अफतार में काम करना शुरू किया इस फिल्म के shooting के दौराने एक scene में सनी को अनिल की गरदर पकड़ना था जिसे सनी दियोल बहुत जोर से पकड़ा और डिरेक्टर के कट बोलने के बाद भी नहीं छोड़ा इसके बाद ये दोनों कभी एक साथ नसर नहीं आएं अजे देवगर फिल्म लेजेंड ओव भगत सिंग के निर्देशक राजकुमार हिरानी ने इस फिल्म में सनी दियोल को चंदर शेकर आजाद का रोल करने के लिए कहा था सनी दियोल इस बात पर राजी हुएं और सनी इस फिल्म में शहीद भगत सिंग के रोल के लिए अजे की जगे बॉबी दियोल को जाते थे लेकिन ऐसा नहीं हुआ शारुख खान शारुख खान और सनी का जगड़ा तो हर किसी को पता है फिल्म डर में हीरो सनी दियोल से ज़्यादा विलेर शारुख खान को क्रेड़ देने की वज़े से सनी दियोल नरास थे और इस वज़े से सनी दियोल शारुख खान को अपना दुश्मन मानते हैं न्यूज रूम से फिल्मी अटा की रिपोर्ट